ओम नमः शिवाय। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर KM SINHA और आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे 2 अक्टूबर को शुक्र का राशि परिवर्तन होगा। शुक्र अगर देखा जाए वर्तमान में कर्क राशि में थे, पहले वक्री हुए थे, फिर मार्गी हो गए थे, अभी अपना राशि भी परिवर्तन करेंगे। लगभग 3 नवंबर तक ये सिंह राशि में उपस्थित रहेंगे। देखिए, शुक्र देवता के बारे में आप सब लोगों को पता होगा कि ऐश्वर्य के कारक होते हैं, स्त्री ग्रह माने जाते हैं, साउथ ईस्ट दिशा के प्रतिनिधित्व को करते हैं और साथ में हर तरीके की ऐशो आराम के लिए जाने जाते हैं। तो शुक्र देवता क्योंकि ये जिस राशि में जा रहे हैं उसकी अगली राशि इनकी नीच राशि है, यानी नीच अभिलाषी होने जा रहे हैं। सिंह राशि में बात किया जाए तो सिंह का जो स्वामी होता है वो सूर्य देव होते हैं और शुक्र के साथ सिंह, शुक्र के साथ अगर सूर्य की युति देखा जाए तो नैसर्गिक रूप से दोनों ही एक दूसरे के शत्रु ग्रह होते हैं। तो शुक्र जो है बहुत अच्छे पोजीशन पर एटलीस्ट नहीं जा रहा है और प्रत्येक लगन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि ये जो पूरा परिवर्तन हो रहा है ये एक महीने तक का परिवर्तन होगा और जब ये परिवर्तन करेंगे तो ये सिंह राशि में रहेंगे, लेकिन बहुत सारे ग्रह जो रहेंगे तुला में एकजुट होने वाले हैं और 17 अक्टूबर के आसपास बहुत सारे ग्रह आप देखिएगा कि तुला में एक साथ हो गए हैं। उसमें सूर्य देवता, बुध देवता, मंगल देवता और साथ में केतु ऑलरेडी उपस्थित हैं। तो ये सभी वहां पर रहेंगे और राहु की दृष्टि भी पड़ेगी, तो पंचग्रही योगों का निर्माण भी होगा। और जब किसी जगह पर बहुत सारे ग्रहों का घनत्व बढ़ जाता है, डेंसिटी बढ़ जाती है, तो वहां पर उनकी, उनका जो एनर्जी फॉर्म होता है, डिस्ट्रक्टिव फॉर्म ज्यादा लेने का प्रयास करता है। फिलहाल हम बात करेंगे कि जो शुक्र का राशि परिवर्तन हो रहा है प्रत्येक लग्न वाले जातकों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, आइए हम इसको समझते हैं। और सबसे पहले बात करेंगे कि शुक्र देवता का मेष लगन में कैसा राशि परिवर्तन हो रहा है, किस तरीके का यह परिणाम देने वाले हैं। अगर हम मेष लग्न की बात करते हैं, तो शुक्र देवता आपके लगन के सापेक्ष में कहा जाए तो पंचम भाव में जाने वाले, यानी त्रिकोण भाव में जा रहे हैं। लेकिन शुक्र जो होते हैं आपके लगन के अत्यंत शत्रु होते हैं। इनको घर भी क्या मिला, एक तो द्वितीय स्थान के मालिक हैं, दूसरा अष्टम के मालिक हैं, यानी दोनों ही मारक स्थान के ये मालिक हो जाते हैं। एक तो द्वितीय के और एक सप्तम के मालिक होते हैं। द्वितीय भाव और सप्तम भाव के ये मालिक होते हैं और दोनों ही मारक भाव होता है, और जिसमें द्वितीय भाव ज्यादा मारकत्व को बताता है। निश्चित रूप से कहा जाए तो ये समय जो रहने वाला है, ये लगभग आप इसको दो पार्ट में अगर चेंज कर ले तो ज्यादा बेटर होगा, क्योंकि सत्रह को सूर्य नीच राशि में चले जाएंगे, सूर्य तुला में नीच के होंगे और तुला में सूर्य नीच के हो गए, यानी सूर्य शुक्र की राशि में जा रहे हैं और शुक्र सूर्य की राशि में, यानी परिवर्तन योग भी होगा। तो सत्रह अक्टूबर से पहले पहले शुक्र अलग रिजल्ट देंगे, सत्रह अक्टूबर के बाद से लेकर तीन नवंबर तक इनका रिजल्ट अलग अलग होगा। मेष लग्न में क्योंकि दोनों ही मारक स्थान पर बैठे हैं, तो जो पहला हाफ होगा सत्रह अक्टूबर से पहले तक का जो समय होगा, उसमें शुक्र जो है बहुत अच्छा परिणाम नहीं देने वाले हैं। ये क्या-क्या परेशानी उत्पन्न करेंगे इसको समझिए। एक तो संतान के स्वास्थ्य को लेकर कुछ परेशानियां ये बढ़ाने की पूरी कोशिश करने वाले हैं। धन की समस्याओं को भी ये बहुत ज्यादा बढ़ाएंगे। धन का जो संग्रह रहेगा वो शुक्र पूरी कोशिश करेंगे कि वो धन पूरे तरीके से ना बच पाए, तो परेशानियों से युक्त ही करने वाले हैं, बहुत ज्यादा रिलैक्सेशन ये नहीं देने वाले हैं। द्वितीय भाव के मालिक हैं और सप्तम भाव के मालिक हैं, पंचम में बैठ रहे हैं, तो जो विद्यार्थी वर्ग हैं वो पढ़ाई को छोड़कर लग्जीरियस चीजों में ज्यादा आनंद लेने लगेंगे। उनका जो झुकाव होगा प्रेम प्रसंग में ज्यादा रहेगा, उनका झुकाव जो रहेगा वो सोशल मीडिया इत्यादि में ज्यादा झुकाव रहेगा। और शुक्र का इस स्थान पर बैठना माइंड को भ्रमित जरूर करने वाला है। राहु की भी दृष्टि वहां पर पड़ेगी और गुरु की भी दृष्टि साथ में वहां पर पड़ने वाली है। तो हर तरीके से कहा जाए शनि की दृष्टि भी शुक्र पर पड़ेगी। तो हर तरीके से देखा जाए तो ये राशि परिवर्तन सत्रह तारीख के बाद जब सूर्य अपने परम नीच राशि में जाएंगे तब जाकर थोड़ा सा आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, लेकिन उससे पहले आपको परेशानियां जरूर लगी रहेंगी। विशेष रूप से जो स्त्री वर्ग है और मेष लग्न के हैं उनको बहुत ज्यादा परेशानी उनके वैवाहिक जीवन में बहुत ज्यादा लगी रहेगी और पार्टनरशिप में भी कोई काम जल्दी बनेगा नहीं। लेकिन जब सत्रह अक्टूबर का टाइम बीत जाएगा, सूर्य के साथ शुक्र का जो एक्सचेंज होगा, हाउस एक्सचेंज होगा, उसके बाद वो सारे काम जो नहीं बन रहे थे वो उन सभी के बनने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा हो जाएगी। तो किसी कारणवश अगर आप सोच रहे हैं कि किसी भी काम में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और वो पूरा नहीं हो पा रहा है तो आपको घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आपको धैर्य रखना चाहिए, क्योंकि स्थिति ऐसी बनी हुई है कि इस समय थोड़ी परेशानी आपको शुक्रदेव यहाँ देंगे। और इन पर दृष्टि भी जो है राहु की भी है, इनकी इन पर दृष्टि शनि की भी पड़ रही है, तो ये सारी दृष्टि जो है अगर इस पर पड़ती है बहुत अच्छा नहीं माना जाएगा। और बृहस्पति देव भी वक्री दृष्टि से देखेंगे, क्योंकि बृहस्पति देव पीछे चल रहे हैं, वक्री गति में चल रहे हैं। तो ये शुक्र का जो प्रभाव रहेगा, ये पॉजिटिव प्रभाव केवल हाउस एक्सचेंज के कारण 17 अक्टूबर के बाद से देखने को मिलेगा। उधर संबंधित कुछ परेशानी उत्पन्न हो जाए और महिलाओं को गाइनो रिलेटेड कुछ परेशानी हो जाए तो आपको इस चीज का बहुत ज्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि ये दोनों चीजों के होने की प्रोबेबिलिटी मुझे ज्यादा दिखाई दे रही है। पॉजिटिव कहा जाए तो 17 तारीख के बाद से जो भी निगेटिविटी थी उसमें एटलीस्ट कंट्रोल आते हुए मैं देख पा रहा हूं। बात करेंगे अगले लगन का, यानी वृषभ लगन वाले जातकों के लिए कैसा रहेगा शुक्र का राशि परिवर्तन। देखिए, शुक्र देवता जो हैं वो वृषभ लगन की बात किया जाए तो आपके लगन के ही स्वामी हैं। चतुर्थ भाव में भले ही शत्रु राशि में है, भले ही वहां पर राहु की पांचवी दृष्टि पड़ रही है, भले ही वहां पर शनि की सातवीं दृष्टि पड़ रही है, लेकिन दिशा बली पोजीशन में रहेंगे। इनको डायरेक्शनल फोर्स यहाँ पर बहुत तगड़ा मिलेगा और डायरेक्शनल फोर्स मिलने के कारण ये बहुत खराब रिजल्ट नहीं देंगे। इवन सुख सुविधाओं में कहा जाए तो लॉन्गेविटी बढ़ जाएगी। मकान खरीदना चाहते हैं, नई जमीन लेना चाहते हैं, किसी प्रकार का मकान में कुछ काम करना चाहते हैं, डिजाइनिंग कराना चाहते हैं या फॉल सीलिंग इत्यादि बनवाना चाहते हैं, वॉल पेंटिंग कराना चाहते हैं या किसी प्रकार से घर को सुंदर बनाने की कोशिश करना चाहते हैं, तो इन सभी चीजों के लिए शुक्र जो है वो अच्छे परिणाम देंगे। ये टेम्प्रोरी सुख नहीं होगा, ये लंबे टाइम का सुख होगा, क्योंकि इस पर शनि की दृष्टि पड़ रही है। शनि जब भी सुख देते हैं तो लंबे टाइम वाला सुख देते हैं। तो यहाँ पर माता से सुख तो मिलेगा, साथ में प्रॉपर्टी का भी सुख मिलता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। तो एटलीस्ट कहा जाए कि शुक्र का जो राशि परिवर्तन लगभग एक महीने के लिए हो रहा है, पहले हाफ की बात किया जाए 17 तक, जब तक सूर्य से इनका हाउस एक्सचेंज नहीं हो रहा है, तब उससे पहले भी इनका प्रभाव अच्छा रहेगा और उसके बाद तो और अच्छा होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो शुक्र का जो राशि परिवर्तन है आपके लिए बहुत अच्छा है। लग्नेश है, षष्ठेश है, यानी छठवें भाव का है, लेकिन छठवें भाव का दोष इनको नहीं लगता है।
और जो भी ग्रह छठवें भाव के मालिक बनते हैं लग्नेश होकर, उनको कभी भी उनका दोष नहीं लगता है। वो छठवें भाव के मालिक हो चाहे आठवें भाव के मालिक हो, उन लग्नेश को दोष नहीं लगता, क्योंकि यहाँ लग्नेश शुक्र देवता है और छठवें छठवें घर के मालिक हैं। तो लीगल मामलों में भी आपको सफलता मिलेगी और विशेष रूप से महिलाओं को यहाँ पे सफलता मिलते हुए ज्यादा दिखाई दे रही है। इसके बाद हम बात करेंगे मिथुन लग्न वाले जातकों के लिए कैसा प्रभाव रहेगा शुक्र का, ये पूरे एक महीने का। मिथुन लग्न वाले जातकों के लिए देखा जाए तो शुक्र को एक तो पंचम त्रिकोण मिला हुआ है, बहुत ही बढ़िया घर मिला हुआ है, और साथ में कहा जाए तो द्वादश यानी विदेश का जो मालिक है वो भी शुक्र देवता है। आपके पराक्रम स्थान पर जाकर बैठ रहे हैं, भाग्य में बैठे हुए शनि से दृष्ट रहेंगे, इनकम में बैठे राहु से दृष्ट होंगे। तो यहाँ पर आपके अनएक्सपेक्टेड गेन्स बढ़ने की संभावना ज्यादा रहेगी और इस कारण जो आर्थिक स्थिति है ये शुक्र के राशि परिवर्तन के कारण आपका अच्छा होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। भाग्य साथ देगा, सबसे बड़ी चीज है यहाँ पर भाग्य आपका साथ देने वाला है। चाहे मैं बात करता हूं सत्रह अक्टूबर से पहले की बात करता हूं या सत्रह अक्टूबर की बात की, क्योंकि सत्रह अक्टूबर को जब सूर्य का राशि परिवर्तन होगा तो हाउस एक्सचेंज हो जाएगा। सूर्य दो तरीके से यहाँ पर अच्छे रिजल्ट दे देंगे, एक तो बुध के साथ रहेंगे और एक शुक्र के साथ हाउस एक्सचेंज करेंगे, तो उतना ज्यादा निगेटिव शुक्र का रिजल्ट एटलीस्ट यहाँ पर नहीं देंगे और आपके मान पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगा। लेकिन स्टार्टिंग फेज जो रहेगा छोटे भाई बहनों को परेशानी से परिपूर्ण रहने वाला है, छोटे भाई बहनों को ज्यादा परेशान कर सकते हैं, गले से रिलेटेड चीजों में कुछ ज्यादा परेशानियां हो सकती है। लेकिन जो लोग ऑलरेडी रचनात्मक कार्यों में इन्वॉल्व हैं, संगीत प्रेमी हैं, संगीत के क्षेत्र में काम करना चाहते हैं, काफी सुख शांति आपको यहाँ पर मिलने वाला है। क्रिएटिव लोगों के लिए समय अच्छा है। और कार्य व्यवसाय को लेकर देखा जाए तो यहाँ पर कार्य व्यवसाय से लेकर षडाष्टक योग बनाएंगे तो बहुत अच्छा प्रभाव कार्य व्यवसाय को लेकर एटलीस्ट नहीं देने वाले हैं। लेकिन फिर भी जो प्रशासनिक सेवाओं से युक्त ऐसे कार्य होंगे उसमें आपको ये ज्यादा सफल भी बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ओवरऑल जो रिजल्ट रहेगा पॉजिटिव मैं कहूंगा, निगेटिव पॉइंट कुछ है छोटे भाई बहनों को लेकर है, उससे ज्यादा बड़े बहुत ज्यादा निगेटिव परेशानियां मैं नहीं देख पा रहा हूं और रिजल्ट आपके लिए पॉजिटिव रहने वाला है। अगले लग्न की बात करते हैं कर्क लगन के लिए। जब कर्क लगन में शुक्र देवता आपके लगन से द्वितीय भाव में जाएंगे, सिंह राशि में जाएंगे, तो आप पर क्या प्रभाव होगा।
देखिए, शुक्र देवता की पोजीशन डिसाइड करती है कर्क लगन में कि वो अच्छे प्लेनेट है या निगेटिव प्लेनेट है। शुक्र भले ही चंद्रमा को शत्रु मानते हो, लेकिन चंद्रमा जो है शुक्र को न्यूट्रल मानते हैं। अब बात करते हैं इनकी पोजीशन। इनकी पोजीशन इतनी बढ़िया मानी जाती है। सुख स्थान के मालिक अगर हैं कर्क में तो शुक्र है, इनकम के मालिक बनते हैं तो शुक्र है, और इनकम का मालिक जो है धन के स्थान पर बैठ जाए या धन का मालिक इनकम में बैठ जाए तो वैसे ही धन लाभ के योग यहाँ पर बन जाते हैं। सुख की प्राप्ति होना और धन से सुख की प्राप्ति होना, क्योंकि ये धन स्थान पर जा रहे हैं। मालिक किसके हैं? सुख स्थान के। मालिक किसके हैं? इनकम के। तो इनकम का बढ़ना, सुख का बढ़ना, परिवार में जो महिलाएं हैं, आपके परिवार में जितने भी फीमेल्स हैं, उनका सुख आपको मिलना, चाहे वो माता हो, चाहे पत्नी हो, चाहे बहन हो, सभी का सहयोग आपको मिलना और परिवार का पूरा सुख आपको जरूर यहां पर मिलता हुआ दिखाई देगा। केवल परेशानी यहां पर यही है कि शुक्र जो है वो अष्टम को भी देखेंगे। शुक्र का अष्टम को देखना माता के स्वास्थ्य को लेकर परेशानी उत्पन्न कर सकता है, पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर परेशानी उत्पन्न कर सकता है, आपके यूरिन में इंफेक्शन उत्पन्न कर सकता है। ये निगेटिव चीजें मुझे दिखाई दे रही हैं। लेकिन इसके अलावा कहा जाए शुक्र का जो राशि परिवर्तन है, एटलीस्ट 17 अक्टूबर से पहले पहले ये परेशानी ज्यादा देखने को मिलेगी। जैसे ही सूर्य के साथ ये हाउस एक्सचेंज करेंगे, क्योंकि सूर्य इस लगन कुंडली में भले ही धन के मालिक है, है तो मारक ग्रह, और मारक ग्रह के साथ जो आपके लग्नेश का न्यूट्रल प्लेनेट है वो हाउस एक्सचेंज करेगा तो धन की प्राप्ति कराने में और ज्यादा प्रोग्रेसिव आपको कर देगा और कई प्रकार के परिवार में खुशियों का वातावरण ये डेवलप करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो पूरा एक महीना अगर किसी एक लगन के लिए मुझे अच्छा दिखाई दे रहा है तो वो कम से कम कर्क लगन के लिए जरूर बनता है, क्योंकि कर्क लगन में केवल कुछ परेशानियों को छोड़ दिया जाए तो आपके लिए एटलीस्ट अच्छे रिजल्ट आने वाले हैं। विशेष रूप से फाइनेंस, जिनको बहुत ज्यादा पैसे की परेशानी थी, फंड्स की परेशानी थी, परिवार से दूर रह रहे थे, परिवार का सहयोग नहीं मिल रहा था, एटलीस्ट उनको परिवार से सहयोग मिलता हुआ दिखाई देने वाला है। और सुख की प्राप्ति, नया मकान खरीदना चाहते हैं उसके लिए भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा और बड़े भाई बहनों के साथ भी आपके जो रिलेशंस होंगे वो काफी बेहतर होंगे। सिंह लगन की बात करते हैं।
देखिए, सिंह लग्न में क्योंकि सूर्य आपके लगन, शुक्र देवता आपके लगन स्थान को ऑक्यूपाई करेंगे। अब शुक्र देवता क्योंकि लगन में जाएंगे, आपके टेंथ हाउस के मालिक हैं, आपके थर्ड हाउस के मालिक हैं, खुद लगन में जा रहे हैं और सत्रह तारीख तक ही आपके सभी कार्यों में कहा जाए तो आपको थोड़ा कठिनाइयों के बाद लेकिन रिजल्ट देंगे, मेहनत करने के बाद रिजल्ट देंगे। आपको कई बार ऐसा लगेगा कि आपके कार्य में बाधा उत्पन्न हो रही है, कई बार आपको ऐसा महसूस होगा कि जो आप काम करना चाह रहे हैं वो पूर्ण हो नहीं पा रहा है। आप लाख टाइम टेबल बनाकर कामों को करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन आप उसको फॉलो कर ही नहीं पा रहे हैं। स्टार्ट कहाँ से काम को किया जाए इसके लिए बड़ी कंफ्यूजन सी रहेगी। सत्रह अक्टूबर के बाद का जो समय रहेगा वो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। सूर्य के साथ, आपके लग्नेश के साथ इनका हाउस एक्सचेंज होगा, लगन में ही बैठेंगे, सप्तम कारक भाव को देखेंगे, तो हर तरीके से कहा जाए जितनी परेशानियां आपको सत्रह अक्टूबर तक थी, सत्रह अक्टूबर के बाद उतनी ही अच्छे रिजल्ट आपको सिंह लग्न वाले जातकों में शुक्र देवता यहां पर देने वाले हैं। शुक्र देवता का सप्तम स्थान पर देखना आपके लिए हर तरीके से अच्छा है। आपके लाइफ पार्टनर का सहयोग आपको मिलेगा, दैनिक रोजगार के क्षेत्र में आपको वृद्धि मिलेगी और पॉजिटिव रिजल्ट मिलने वाला है। कार्य व्यवसाय को लेकर देखा जाए, जैसे कर्क में धन को लेकर पॉजिटिव रिजल्ट मिल रहा था, वैसे ही सिंह में अगर देखा जाए तो कार्य व्यवसाय को लेकर ज्यादा पॉजिटिव रिजल्ट आना प्रारंभ हो जाएगा और जीवन साथी का भी सुख आपको मिलेगा। जिनके विवाह के योग नहीं बन रहे थे उनके विवाह के योग एटलीस्ट ट्रांजिट में एक महीने के लिए एक योग बनेगा। हालांकि अक्टूबर में कोई डेट नहीं निकल रहा है विवाह के लिए, लेकिन एटलीस्ट मैरिज का फिक्स्ड हो जाना, शादी भले ही बाद में हो, लेकिन ये शुक्र का जो हाउस एक्सचेंज होगा सूर्य के बाद, ये काफी अच्छा रिजल्ट आपको देने वाले हैं। इसके अलावा हम कन्या लग्न की बात करते हैं। देखिए, कन्या लग्न में शुक्र देवता आपके लगन से द्वादश भाव में जा रहे हैं और कन्या लग्न में शुक्र को योग कारक माना जाता है, अच्छा प्लेनेट माना जाता है। द्वितीय भाव जरूर मालिक है, साथ में नवम त्रिकोण, नवम त्रिकोण यहाँ पे जबरदस्त भाव बन जाता है। भाग्य का भाव लेकर विदेश चले गए, तो जो लोग विदेश जाना चाहते थे और वो कन्या लग्न के हैं उनके लिए तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जो विदेश में ऑलरेडी काम कर रहे हैं और कन्या लग्न के लिए, उनके लिए भी रिजल्ट अच्छा मिलने वाला है। लेकिन बाकी सभी कन्या लग्न वाले जातकों के लिए जो शुक्र है वो बाधा उत्पन्न करने वाले हैं। शुक्र का छठवें भाव में दृष्टि देखना निश्चित रूप से आपके कई कार्यों को में ऑब्स्टेकल उत्पन्न करा सकते हैं। आप पर कोई लीगल केस महिलाओं द्वारा किया जा सकता है, बहुत ज्यादा ध्यान दीजिएगा। और इस समय यूरिन इन्फेक्शन होना, अगर महिला है तो गाइनों की परेशानी अकस्मात बहुत ज्यादा बढ़ जाना, ये सारी चीजें गोचर में अगर होती हैं तो बिल्कुल परेशान नहीं होइएगा, क्योंकि ये प्रभाव जो है निगेटिव इसका केवल 17 अक्टूबर तक ज्यादा रहने वाला है। उसके बाद जो प्रभाव है ये धीरे-धीरे पॉजिटिव रिजल्ट देने में सक्षम हो जाएंगे। तो जब रिजल्ट पॉजिटिव आएगा तो बहुत ज्यादा आपको परेशान नहीं होना है, केवल कुछ टाइम के लिए जो परेशानी है वो बढ़ते हुए मुझे दिखाई दे रही है, लेकिन भाग्य सहयोग देगा। शेयर सट्टा लॉटरी में लाभ की स्थिति बनने वाली है, इनकम आपका बढ़ेगा। और साथ में कहा जाए तो अगर आप कोई काम विदेशों में जाकर कर रहे हैं या विदेशों से ऑनलाइन कोई काम अपने वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं या किसी भी तरीके से विदेशों के काम को आप लीड कर रहे हैं, उससे इनकम आप प्राप्त कर रहे हैं, तो उस काम में ये बढ़ोतरी भी करने वाले हैं। लेकिन लीगल मामले में उतना ही निगेटिव रिजल्ट आपको देंगे, स्वास्थ्य में उतना ही निगेटिव रिजल्ट कन्या लग्न वाले जातकों को देने वाले हैं। अब हम बात करते हैं तुला लग्न वाले, जिनके लग्नेश खुद जो है शुक्र देवता बनते हैं। देखिए तुला लगन की बात किया जाए तो तुला लगन में शुक्र जो है आपके इनकम भाव में जाकर बैठ रहे हैं और आपका लग्नेश इनकम भाव में बैठ रहा है, आपका अष्टमेश इनकम भाव में बैठ रहा है। मैं पुनः बता दूं, लग्नेश भले ही अष्टम का भाव का मालिक है, लेकिन अष्टम का दोष नहीं लगता है। आपके इनकम में जाकर बैठ रहे हैं, शत्रु राशि में भले ही हो, एकादश भाव में उतना ज्यादा निगेटिव प्रभाव नहीं होता है। यहाँ पर प्रेम प्रसंग जो रहेगा वो अकस्मात बढ़ेगा, जो आपके प्रेम प्रसंग हैं वो आपके बढ़ेंगे। जीवन साथी का सहयोग आ, मिलेगा। जो काफी परेशानी चल रही थी आ, आपके लव रोमांस में, वो परेशानियां अब थोड़ी दूर होंगी। आय के जो साधन रहेंगे वो भी बढ़ते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। और थोड़ा सा क्योंकि अष्टम भाव मिल गया है और इनकम में जा रहे हैं तो कुछ रुक के जरूर आपके पास लाभ मिलता हुआ दिखाई देगा, लेकिन लाभ मिलेगा ये इंपॉर्टेंट है। 17 तारीख के बाद की जो स्थिति बनेगी उसमें जब सूर्य के साथ इनका हाउस एक्सचेंज हो जाएगा, क्योंकि सूर्य लगन में चले जाएंगे, लगन के जो मालिक हैं वो इनकम में चले गए, तो यहाँ पर आपको जो है अच्छे परिणाम देना प्रारंभ कर देंगे सूर्यदेव। और हाउस एक्सचेंज होने के कारण इनकम को बढ़ाने वाले हैं, प्रेम प्रसंग को बढ़ाने वाले हैं, और साथ में कार्य स्थल पर स्थान परिवर्तन का योग भी शुक्र देवता एटलीस्ट लिब्रा Ascendant यानी तुला लग्न में लेकर आ रहे हैं। अब हम वृश्चिक लग्न की बात करते हैं।
देखिए, वृश्चिक लगन में अगर हम बात करते हैं तो शुक्र देवता को टेंथ हाउस में गोचर में ये टेंथ हाउस में चले जाएंगे आपके लगन से, और विदेश के मालिक हैं, साथ में आपके सप्तमेश भी है, दोनों ही खराब ग्रह हैं, दोनों दोनों ही खराब भाव मिले हुए हैं। ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड और साथ में सेवेंथ हाउस का लॉर्ड, दोनों ही मारक ग्रह के लॉर्ड बनते हैं। जब कोई ग्रह मारक ग्रह का आ, मारक स्थान का लॉर्ड बन जाता है तो वो हमेशा मारकत्व को बढ़ाता है। दशम भाव में जाकर बैठ रहे हैं तो दशम भाव में याद रखिए आपके कार्य व्यवसाय में किसी स्त्रियों के आने से आपके कार्य व्यवसाय में परेशानी उत्पन्न होगी। आपके गुप्त शत्रु इस समय बहुत ज्यादा हावी रहेंगे। लेकिन जो लोग इंपोर्ट का काम करते हैं, बाहर से इंपोर्ट या एक्सपोर्ट से रिलेटेड कोई भी काम करते हैं और वृश्चिक लगन के आ, मालिक है तो आ, लगन के जातक है, तो ऐसे लोगों के लिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट का जो काम होगा बहुत तेजी से बढ़ता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। साथ में शुक्र का यहाँ पर हाउस एक्सचेंज जब सूर्य के साथ होगा तो इसमें और ज्यादा बढ़ोतरी होगी। अकस्मात विदेश यात्रा के योग भी बनेंगे, अकस्मात लंबी दूरी की यात्रा के योग भी बनेंगे। इस यात्रा के योग के कारण आपको मान पद प्रतिष्ठा जो है, आपके मान पद प्रतिष्ठा में वृद्धि भी होगी और बहुत सारे पॉजिटिव रिजल्ट आपको शुक्र देवता यहाँ पर सत्रह तारीख के बाद देंगे। लेकिन कार्य व्यवसाय में अगर स्त्रियां आती हैं तो उनसे आपको सावधान रखना चाहिए, सावधानी रखना चाहिए। ये रूल जो है उन स्त्रियों पर भी लगता है जो ऑफिस में कार्य कर रहे हैं, या उन पुरुषों पर भी अप्लाई होता है जो कि कार्य कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर शुक्र निगेटिव ग्रह है। तो अगर आप पार्टनरशिप में कोई काम कर रहे हैं तो वहां पर भी परेशानी उत्पन्न करेंगे, दैनिक रोजगार में भी ये परेशानी उत्पन्न करेंगे। तो बहुत अच्छा रिजल्ट ये सत्रह अक्टूबर तक तो नहीं देंगे, सत्रह अक्टूबर के बाद जो है उतना ही अच्छा रिजल्ट आपको देंगे। लेकिन सत्रह अक्टूबर से पहले एक लंबी दूरी की यात्रा अवश्य करा देंगे, फैमिली के साथ हो सकती है या आप मित्रों के साथ कोई लंबी दूरी की यात्रा करना चाहें तो वो भी यात्रा आपके लिए हो सकती है। अब मैं धनु लगन की बात करता हूं। देखिए, धनु लगन में शुक्र देवता, क्योंकि धनु लग्न का जो मालिक होता है वो कौन होते हैं? देवगुरु बृहस्पति। देवगुरु बृहस्पति के लिए हमेशा शुक्र देवता एंटी माने जाते हैं और घर भी खराब ग्रह इनको मिला हुआ है। एक तो इनकम का स्थान मिला हुआ है, एकादश स्थान, और साथ में छठवां भाव रोग ऋण शत्रु का भाव, और इसमें जो प्रीडोमिनेंट कर जाता है रोग ऋण शत्रु का प्रभाव जल्दी आ जाता है और ये आपके पिता के स्थान पे जा रहे हैं। तो अगर आप धनु लगन है तो भाग्य नहीं साथ देगा, तो शेयर सट्टा लॉटरी से बिल्कुल दूर रहिएगा।
दूसरा जो है शुक्र क्योंकि आपके नवम त्रिकोण में जाकर बैठेंगे और मारक ग्रह होकर बैठेंगे तो निश्चित रूप से लीगल मामलों में भी बहुत ज्यादा परेशानी उत्पन्न होगी। भाग्य आपका नहीं साथ देने वाला है, तब तक नहीं साथ देगा जब तक सूर्य के साथ इनका हाउस एक्सचेंज नहीं होगा, क्योंकि सूर्य को यहाँ पर भाग्य का डिपार्टमेंट दिया गया है। अगर हाउस एक्सचेंज होगा तो 17 अक्टूबर के बाद से ये अच्छे परिणाम आपको देंगे, तब जाकर आपका भाग्य भी साथ देगा, तब जाकर आपको शेयर सट्टा से लाभ भी मिलेगा। लेकिन फिलहाल 17 अक्टूबर तक का जो टाइम रहेगा वो चैलेंजिंग डेफिनेटली होने वाला है। इसके अलावा हम बात करें तो प्रेम प्रसंग में बढ़ोतरी होगी, प्रेम प्रसंग में जो है प्रगाढ़ता बढ़ती जाएगी और साथ में जो विद्यार्थी वर्ग हैं उनके शिक्षा के लिए जो परेशानियां चल रही थी वो परेशानी खत्म होगी। लेकिन लीगल मामलों के लिए बहुत अच्छा नहीं है और बहुत ज्यादा संभावना है कि पिता को यूरिन रिलेटेड कोई ऐसी परेशानी ज्यादा हो, किडनी से रिलेटेड अगर डायलिसिस इत्यादि होती है तो उसमें ज्यादा परेशानी उठाना पड़ सकता है। तो सत्रह सत्रह अक्टूबर तक के लिए अलर्ट थोड़ा सा यहाँ पर जरूर बनता है। अब हम बात करेंगे मकर लग्न वाले जातकों के लिए कैसा होने वाला है ये शुक्र का राशि परिवर्तन, क्योंकि शुक्र आपके लिए अत्यंत योगकारक होते हैं। देखिए शुक्र देवता जो है पूरे एक महीने तक कहा जाए, पूरे एक महीने के लिए शुक्र आपके लगन से आठवें घर में चले जाएंगे, अष्टम में चले जाएंगे। आपके प्रेम प्रसंग के मालिक हैं, आपके शिक्षा के मालिक हैं, अष्टम में जा रहे हैं। आपके कर्म स्थान के मालिक हैं, अष्टम में जा रहे हैं। तो मेरी भविष्यवाणी है, इसको बहुत सीरियसली नोट करते हुए चलिएगा जितने भी मकर लगन वाले हैं। जब तक शुक्र वहां पर रहेंगे तब तक यूरिन रिलेटेड इन्फेक्शन हो जाना, महिलाओं को पीओसीडी की परेशानी होना या गाइनो रिलेटेड परेशानी होना, ये बहुत तेजी से बढ़ेगा। परेशान मत होइएगा, पानी खूब पीजिएगा। पानी अगर ज्यादा लेते हैं, इंटेक ज्यादा होता है तो बहुत ज्यादा परेशानी यहाँ पे डेवलप नहीं होगी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, क्योंकि शिक्षा को लेकर अष्टम में जा रहे हैं, यानी पढ़ाई में किसी तरीके का व्यवधान उत्पन्न हो सकता है, चाहे वो आपका स्त्रियों के प्रति अट्रैक्शन के रूप में हो, चाहे किसी भी तरीके से। विद्यार्थी वर्गों का जो मन होगा या कंसंट्रेशन होगा वो पढ़ाई में नहीं लगेगा इस समय, और इस कारण से कुछ ना कुछ परेशानी मकर लगन वाले जातकों को उठाना ही पड़ेगा। सत्रह तारीख के बाद, सत्रह को जब ये सूर्य के साथ हाउस एक्सचेंज करेंगे तब उतना ही अच्छा रिजल्ट देंगे। रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने वाले विद्यार्थियों के लिए उतना ही अच्छा, और जिन लोग कार्य व्यवसाय में और विशेष रूप से बिजनेस ओनर हैं, बिजनेस लंबा अगर आप लेते हैं तो बिजनेस के मालिक हैं, ऐसे कंडीशन में ऐसे जातकों के लिए बहुत ही अच्छा रिजल्ट होना, मान पद प्रतिष्ठा का बढ़ जाना, और इस समय आपका जो बिजनेस माइंड रहेगा वो ज्यादा एक्टिवेटेड रहेगा। और 17 अक्टूबर तक थोड़ा कॉशियस रहिएगा, कुछ परेशानियां तो रहेंगी जिसका सॉल्यूशन जल्दी नहीं मिलेगा, लेकिन 17 तारीख के बाद अपने आप सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। ये भी हो सकता है कोई स्त्री प्रेम प्रसंग में आपको फंसा भी सकती है, किसी तरीके से निगेटिव कर सकती है, इसलिए आपको बहुत सोच समझकर डिसीजन लेना चाहिए। कुंभ लगन की बात करते हैं। देखिए, कुंभ लग्न में शुक्र को अच्छा ही ग्रह माना जाता है, क्योंकि दोनों ही अच्छे भाव मिले, नवम त्रिकोण और केंद्र का चतुर्थ भाव, ये दोनों ही अच्छे भाव मिले हैं। और इन दोनों अच्छे भाव के मालिक होकर शुक्र देवता जो है अपने ही कारक भाव में बैठेंगे। तो कारक भाव में बैठ गए, दैनिक रोजगार अच्छा, भाग्य का जो सहयोग नहीं मिल रहा था वो मिलना शुरू हो जाएगा। मकान खरीदना चाहते हैं, भूमि खरीदना चाहते हैं, मानसिक चिंताएं थी वो खत्म, तो हर तरीके से पॉजिटिव रहेगा। इवन जीवन साथी के साथ प्रेम संबंध भी अच्छे हो जाएंगे और ये संबंध और अच्छे हो जाएंगे। और जितनी भी मैंने चीज बताई उन सभी चीजों में और पॉजिटिविटी आ जाएगी। 17 के बाद जब ये सूर्य के साथ हाउस एक्सचेंज करेंगे, दैनिक रोजगार और बढ़ेगा, मान पद प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी और भाग्य का सहयोग जो अभी तक नहीं मिल रहा था वो सब मिलना प्रारंभ होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि लंग्स इन्फेक्टेड अगर था, पैरों में कोई चोट लगी हुई थी, कोई परेशानियां चल रही थी, इन सभी चीज में रिलैक्सेशन मिलता हुआ दिखाई देगा। और बिजनेस में जो आपके कलीग हैं, जो साथ में काम करते हैं, पार्टनरशिप में अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो उनका सहयोग मिलेगा, जीवन साथी का आपको सहयोग मिलेगा और परिवार के लोगों को भी, का भी आपको सहयोग मिलने वाला है। तो हर तरीके से शुक्र का राशि परिवर्तन एटलीस्ट उतना खराब नहीं हो, होगा कुंभ में जितना बाकी लग्न में मैं देख रहा हूं। एटलीस्ट यहां पर अच्छा परिणाम ये देंगे। अंतिम लगन की बात करते हैं, मीन लगन। देखिए, मीन लग्न के भी जो लग्न देव होते हैं वो देवगुरु बृहस्पति होते हैं। अब ये भी आपके लगन भाव से छठवें भाव में जा रहे हैं और इनको स्थान मिला है तृतीय भाव का, इनको अष्टम का स्थान मिला हुआ है। तो मारक ग्रह होकर मारक स्थान पर बैठ रहे हैं। विपरीत राजयोग का फॉर्मेशन ये कर नहीं रहे हैं गोचर में। केवल आठवें घर का मालिक छठवें में हो जाए और कह दिया जाए विपरीत राजयोग बन रहा है, सही नहीं, क्योंकि लग्नेश स्ट्रांग पोजीशन पे होना चाहिए। लग्नेश खुद राहु के साथ पीड़ित है, वक्री पोजीशन पर है, शनि की दृष्टि पड़ रही है, तो इसलिए मैं ये कह सकता हूं, और साथ में मंगल की भी दृष्टि पड़ रही है, तो मैं ये कह सकता हूं विपरीत राजयोग तो बिल्कुल नहीं बनने वाला है। अब यहाँ पर क्या होगा, अगर आपके पार्टनर यानी आपके जीवन साथी को किसी प्रकार के हॉस्पिटलाइजेशन से रिलेटेड कोई खर्च है तो उसको बढ़ाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि शनि की दृष्टि शुक्र पर पड़ेगी तो हॉस्पिटलाइजेशन रिलेटेड जीवन साथी पर खर्च बहुत ज्यादा होगा। अगर महिलाएं हैं तो उनको यूरिन रिलेटेड परेशानियां या गाइनो रिलेटेड परेशानियां बहुत तेजी से बढ़ेंगी। और यहाँ पर पुरुषों के लिए भी जो है यूरिन रिलेटेड इन्फेक्शन ज्यादा बढ़ सकता है। समय अच्छा नहीं है। रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए हालांकि विद्यार्थी वर्गों का झुकाव आपको पॉजिटिव रिजल्ट देगा, लेकिन जो जीवन साथी को किसी प्रकार का कष्ट होता हुआ मैं यहाँ पर चेक कर पा रहा हूं। जितने भी मीन लग्न वाले जातक हैं उनके लिए शुक्र का राशि परिवर्तन बहुत अच्छा नहीं है। और छोटे भाई बहनों को लेकर भी किसी प्रकार का खर्च कर, करना, छोटे भाई बहनों के साथ किसी जगह पर लंबी दूरी की यात्रा करना, और अगर आपके ऊपर कोई लीगल केसेस है तो उसमें भी आपको हानि का सामना उत्पन्न करना पड़ेगा। विशेष रूप से अगर आपने स्त्रियों के अगेंस्ट कोई लीगल केस किया हुआ है तो उसमें कुछ परेशानी जरूर शुक्र देवता यहाँ पर देंगे। तो ये था पूरा मेष से मीन लग्न वाले जातकों का जो शुक्र 2 अक्टूबर को राशि परिवर्तन करेंगे, इसका क्या प्रभाव होगा, ये मैंने पूरा डिटेल में बताया है। आप अपनी प्रतिक्रियाएं कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर KM SINHA. ओम नमः शिवाय।